सो हेलो गाइस वेल्कम तो माई चैनल मारिनाटी के हम आज वीडियो में बात करने वाले हैं कि वाट विल वी डू इफ सेंट्रिफिकल पंप डिस्चारजिंग दा वाटर यह कुश्चन मर्चेड नेवी के जी एमी के इंटर्व्यू में बहुत बार पूछा गया है और मुझ है तो इस इंटर्व्यू पूछता है कि वाट विल यू डू इफ सेंट्रिफिकल पंप डिस्चारजिंग दा वाटर सो इसके पांच्छे कॉजिस हो सकते हैं कॉजिस बहुत ज्यादा है लेकिन जो मेंली आपको बताने है या फिर मेंली जो कॉजिस हैं वो यही है कि सबसे पहले जो कॉज आता है वो है lack of priming, priming हमने पढ़ा है बहुत अच्छी तरह, priming is the process of filling the suction pipe and the pump to went out the accumulated air, so priming करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, पहला कॉज यही है कि lack of priming, प्राइमिंग करेंगे सबसे पहले, इफ हमारा centrifugal pump discharge नहीं कर रहा है बहुत कर रहा है, दूसरी च प्राइमिंग हो चुका है, लेकिन losses अकर हो गए, so losses के 2-3 points है, जो मीन कारण है, मैं आपको बता देता हूँ, जैसे कि जो हमारा suction pipe है, उसमें बहुत ज्यादा joints होना, bands होना, joints और bands की वज़ए से friction losses increase हो जाएंगे, losses बढ़ जाएंगे और भी, so हमारा जो generated pressure है, वो loss होना श इस lax proceeded an happen, connection pipe में leaks हो रहे हैं, दूसरा cause ये भी हो सकता है, कि suction pipe में leakage है, हमारा प्राइमिंग चो करने का कोई फाहदा ने निकले गा, प्राइमिंग हमने किया था होना दो कोई भी फाहदा ने निकले तो इसका कारण यह है कि जो हमारो जो supply आ रही है जो voltage है जा तो वोलो है तो इसको हम कैसे क्यों करेंगे बाइ checking up the supply हम single phase supply आ रही है तो इसको three phase supply देंगे frequency बढ़ जाएगी उससे frequency बढ़ जाएगी तो हमारो voltage भी भढ़ जाया तो हमारे जो speed है वो भी increase हो जाएगी मोटर की जो शाफ्ट है वो रॉंग डियरेक्शन दिया होता है कि यह गुमेगी यह गुमेगी तो उसी इसाब से हमको शाफ्ट को भी गुमाना पड़ता है इस घ्मारा इंपाइलर जो पंप है और शाफ्ट दोनों एक दूसे क्या अपोजिट डार कर रहा है तो जो हमारा पंप है वह व blender हो जाएगा इससे बिर्समारा है तेंचल रहां हो जाएगा कुछी दोनों अलग रुटेशिन सिवत पॉइ्ट जो हमारा हो सकता है जो है defective impiler impiler जो rotation कर रहा है ताइम के साफस़ को maintenance नहीं मिल पारही है तो हमारा impiler या तो damage हो जाता है या फिर उसकी blades जो होती है वो erode हो जाती है तो एक जो कारन है वो ये भी हो सकता है कि defective impiler जो के हमारा 6th point है वो है NPSH, Net Positive Suction Health, यह बहुत ज़्यादा जरूँगी किसी भी pump को select करने के लिए, The NPSH बहुत बड़ा topic है और इसको एक line में define करना चाहते हैं, It measures the pressure XPS by fluid at the suction side, So जो NPSH है वो हमको pump select करने में help रहता है, जो हमारा NPSH available है, वो हमेश्य greater होना थी है NPSH requirement से, So हम negative pressure generate कर पाएंगे, So thank you guys, यह जो causes हैं और यह जो मैंने आप क्यों बताएं हैं, यही आपको बताने हैं, इससे भी ज़्यादा हो सकता है, आप Google कर सकते हो, So thank you guys, If कोई suggestion है तो मेरे को comment box में आके suggest कीजिए, I will look up to there, If कोई topic है जो आप जानना चाहते हैं या फिचाते हैं इस पर में video बनाऊं तो I will look up to there, And next वीडियो मेरी होने वाली है, वो है marine exhaust catch turbo charger, So बहुत ही interesting video बनाने कोशिश कर रहा हूं मैं, बहुत ही अच्छी वीडियो होगी वो, So please do subscribe मैं चाहते, Thank you guys,